नमस्कार दोस्तों, मैं आज अपना fifth lecture strength of materials का लेके आया हूँ। तो आज हम लोग पढ़ेंगे एसएफडी और बीएमडी के न्यूमेरिकल्स, ठीक है। तो shear force diagram and bending moment diagram के जो आपके न्यूमेरिकल होते हैं बीम्स पर, मेजर मेजरली आपको दो टाइप की बीम्स का न्यूमेरिकल दिया जाता है, या तो वो होती है CENTILEVER BEAM या होती है आपकी वो SIMPLE SUPPORTED BEAM। Okay, तो हम लोग बात करेंगे आज सिंपल सपोर्टेड और कैंटिलीवर दोनों टाइप की बीम के लिए। तो सबसे पहले आप चैनल को इस तुरंत देखते ही लाइक करें और शेयर करना ना भूलें इस वीडियो को, ताकि आपके जो भाई लोग हैं उन सबको जो है ये SHEAR FORCE DIAGRAM और bending, BENDING MOMENT DIAGRAM, आ, सीखना आ जाना चाहिए, उनको सीखना, ठीक है, कि कैसे वो लोग बनाएंगे इस चीज़ को। और सेकेंड ईयर के जितने भी सारे डिप्लोमा Mechanical के स्टूडेंट हैं, आ, वो लोग इस चैनल को देखना ना भूलें, ओके, और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, ओके। तो मैं चलता हूँ। देखिए, मैं यहाँ पर एक न्यूमेरिकल लेके आया हुआ हूँ और न्यूमेरिकल को एक्चुअली मेरे पास बात ये होता है कि, अ, वेबकैम नहीं है उस तरीके का, तो मैं उसे सॉल्व नहीं कर सकता वैसे डायरेक्टली, तो मैं पहले से सॉल्व किया हुआ हूँ और उसके बाद जो है आपको यहाँ पर इंडिकेट कर रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एक न्यूमेरिकल की। Numerical is that a simple supported beam is subjected to point load. देखिए, एक सिंपल सपोर्टेड बीम है मेरा ये वाला, आप देख रहे हो, और इस सिंपल सपोर्टेड बीम पर दो पॉइंट लोड लगे हुए हैं, एक 20 किलो न्यूटन का और एक 30 किलो न्यूटन का, ओके। और इन दोनों पॉइंट लोड का आपको डिस्टेंस दिया हुआ है, ए पॉइंट से कितना डिस्टेंस है, बी से कितना डिस्टेंस पर है, ये आपको यहाँ पर डिस्टेंस पहले से गिवन है, तो ये आपको ऑलरेडी गिवन होगा क्वेश्चन में, ठीक है। क्वेश्चन में जो भी आपको फोर्स हो, डिस्टेंस जो भी हो, मेथड वही होगा जो मैं आपको आज सिखाने वाला हूँ, क्लियरली समझेगा तरीके से। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम स्टार्ट करने के लिए हम बात करते हैं सिग्मा वर्टिकल इक्वल टू जीरो से। सिग्मा वर्टिकल का मतलब होता है कि ऊपर लगने वाले फोर्स नीचे लगने वाले फोर्स के समीशन के इक्वल हैं। मतलब आर ए और आर बी जो आपके रिएक्शंस हैं उन दोनों को यदि जोड़ दिया जाए तो वो दोनों रिएक्शंस का वैल्यू ऊपर जितने भी फोर्स लगे हुए हैं, चाहे वो 20 हो 30 हो जो भी हो, उन सब का जो समीशन होगा उसके इक्वल होंगे। तो मैंने क्या किया यहाँ पर, वही किया, R A plus R B equal to twenty plus thirty, तो it will be fifty kilo newton, okay. अगला आपका आता है कि जब मुझे दोनों का फोर्स का वैल्यू मालूम हो गया, दोनों का सबमिशन मालूम हो गया, तो मुझे सेपरेटली वैल्यू फाइंड करना होता है आर ए और आर बी का, कि आर बी का वैल्यू कितना होगा और आर ए का वैल्यू कितना होगा। तो इस, इसके लिए क्या करते हैं हम, उसके लिए हमेशा जो है मोमेंट लेते हैं, ठीक है। तो अब मोमेंट आप चाहो ए के अबाउट लो या फिर बी के अबाउट लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने यहाँ पर पॉइंट ए के अबाउट मोमेंट लिया हुआ है। मोमेंट क्या होता है? मोमेंट होता है आपका फोर्स इंटू डिस्टेंस। डिस्टेंस मतलब जिस पॉइंट से हम मोमेंट ले रहे हैं उस पॉइंट से उस दूसरे फोर्स की डिस्टेंस। तो यहाँ मैं पॉइंट ए से मोमेंट ले रहा हूँ तो क्या होगा, मैं पॉइंट ए से ही सारे फोर्स की वैल्यू लूँगा डिस्टेंस की, चाहे वो आपका ट्वेंटी की हो, चाहे वो थर्टी की हो, चाहे वो आपका आर बी की हो, जो भी हो। तो क्या हुआ आपका, यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे clockwise and anti clockwise का। देखिए जो ऊपर से फोर आप फोर्स आपके आ रहे हैं वो ए के लिए ऐसे काम करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है, और जो नीचे से आ रहे हैं वो कैसे काम करेंगे, ऐसे करके एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। तो एंटी क्लॉकवाइज को यहाँ मैं पॉजिटिव मान लेता हूँ और आपका क्लॉकवाइज को मैं नेगेटिव मान लेता हूँ, या फिर दोनों को हम इक्वल के इधर उधर रख लेंगे, एक तरफ आपका क्लॉकवाइज एक तरफ हमारे एंटी क्लॉकवाइज। जैसे मैंने यहाँ लिखा हुआ है moment of R A plus moment of R B will be equal to the moment of twenty kilonewton and moment of thirty kilonewton, दोनों के योग की उसके समीशन के इक्वल होगा। तो मैंने वही किया यहाँ पर R A into zero, R A into zero क्यों किया, क्योंकि आर ए जो फोर्स आपका है वो ए पॉइंट पर ही लगाया तो इसकी डिस्टेंस क्या होगी, जीरो होगी। दूसरा आपका है R B plus R B, R B कहाँ पर है, ए से एग्जैक्टली एट मीटर की डिस्टेंस पर, तो मैंने यहाँ कितना लिखा आर बी इंटू एट, ठीक है, equal to twenty into three, twenty ये वाला फोर्स ए से कितना डिस्टेंस पर है, तीन मीटर डिस्टेंस पर है, twenty into three plus thirty, thirty into five, thirty into five. तो अब मैं इसे सॉल्व करूँगा तो सॉल्व करने के बाद ये आर इंटू जीरो तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा eight R B equal to two one zero. Solution किया मैंने तो इसका वैल्यू आपका आ गया twenty six point two five kilo newton. अब ये twenty six point two five kilo newton की वैल्यू जो है किसकी है, आर बी की, और ये आर बी की वैल्यू यदि मैं इक्वेशन नंबर वन में रख दूँ, ठीक है, तो क्या होगा, मेरे को यहाँ से आर ए की वैल्यू मिल जाएगी और आर ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, ये हो जाएगी twenty three point seven five kilo newton. तो हमें सबसे पहले आर ए और आर बी का वैल्यू फाइंड करना है, then after we have to go for find out the value of shear force diagram. तो SHEAR FORCE DIAGRAM फाइंड करने के लिए आपको SHEAR FORCE DIAGRAM के लिए किसी भी एक पॉइंट से स्टार्टिंग हो, करनी होती है। मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ मान लीजिए पॉइंट बी से। पॉइंट बी पर हम सबसे पहले यहाँ खड़े हो जाएंगे, ठीक है, और खड़े होकर देखेंगे पॉइंट बी के इधर इस साइड में, जिसे हम बोलते हैं राइट साइड में। तो राइट साइड में जब मैं देखूंगा तो मुझे क्या कोई फोर्स दिखाई दे रहा है? नहीं, कोई फोर्स दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसका मतलब कोई फोर्स नहीं दिखाई दे रहा है, तो आपका shear force, shear force on B right side में उसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। अब मैं SHEAR FORCE बी पॉइंट पर निकालूँगा मगर लेफ्ट साइड में देखते हुए। तो ये आपको याद बता, बता दूँ एक चीज़ कि जब हम राइट में देखते हैं तो राइट से पहले जितने फोर्स होते हैं उन सबको कंसिडर करते हैं, मगर अब मैं जब मैं लेफ्ट में देखूंगा तो लेफ्ट का मतलब ये हुआ कि पॉइंट बी तक, पॉइंट बी तक कितने फोर्स काम कर गए। तो पॉइंट बी तक कौन सा फोर्स काम कर रहा है, सिर्फ एक काम कर रहा है, that is R B. R B की वैल्यू कितनी है, 26.25। अगला आता हूँ, अगला कहाँ पे आता हूँ, पॉइंट डी पर आता हूँ। जब पॉइंट डी पर आऊँगा तो पॉइंट डी यहाँ होगा और खड़े होकर देखूंगा मैं राइट साइड में, तो सिर्फ और सिर्फ एक ही फोर्स आपका था 26.25 और कोई फोर्स इसमें ऐड हुआ नहीं। जब कोई इसमें फोर्स और ऐड नहीं हुआ है, ठीक है, तो क्या करेंगे हम सिर्फ 26.25 रखेंगे। मगर जब जैसे ही मैं लेफ़्ट साइड की तरफ देखूंगा, जैसे ही मैं लेफ़्ट देखूंगा तो क्या होगा, आपको यहाँ पर लेफ़्ट देखने के साथ साथ लेफ़्ट साइड देखने के साथ साथ ये देखना है कि अब पॉइंट डी तक आपने कितने फोर्स को देख लिया। तो इसका मतलब सिर्फ दो फोर्स आपके आई, एक आर बी वाला आया और एक आपका ये 30 वाला आया। तो आर बी वाला हमने पॉजिटिव लिया हुआ है क्योंकि हमने माना है कि नीचे वाले फोर्स पॉजिटिव हैं, तो ऊपर वाले फोर्स कैसे मानने पड़ेंगे हमें, नेगेटिव मानने पड़ेंगे। अब पॉजिटिव मानने पड़ेंगे तो सिमिलरली क्या हुआ, माइनस थर्टी हो जाएगा आपका ये। जब मैं twenty six point two five minus thirty करूँगा, ठीक है, तो ये क्या आपकी वैल्यू आ जाएगी, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी minus, three point seven five. Minus three point seven five क्या आया आपका लेफ्ट साइड में एस एफ डी की वैल्यू। अब आपका आता है सी पॉइंट पर, तो सी पॉइंट पर मैं खड़ा हो जाऊंगा, मैं पहले इसे मिटा देता हूँ। सी पॉइंट पे आप खड़े हो जाऊंगा, मैं सी पॉइंट पर खड़े होकर देखूंगा इधर की तरफ, तो सी पॉइंट तक के फोर्स की बात कर रहा हूँ, तो वो सिर्फ वही दो फोर्स हुए आपका, एक ये हुआ और एक दूसरा ये हुआ। तो उसका वैल्यू कितना आपका आया, वही minus three point seven five ही रहेगा और कोई चेंज नहीं आएगा इसमें, ठीक है। मगर सी पॉइंट में जब मैं देखूंगा इधर की साइड, तो मुझे सी पॉइंट पर लगे हुए पॉइंट लोड को भी कंसीडर करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे मैं करूँगा कंसीडर तो क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी और ऐड हो जाएगा इसमें, तो minus three point seven five ये वाला minus three point seven five minus twenty kilonewton हुआ, तो कितना आ गया आपका minus twenty three point seven five kilonewton, minus twenty three point seven five kilonewton आपकी इसकी वैल्यू आ गई, ठीक है। तो अब इस वैल्यू के बाद अब, अब, अब आप फाइंड करेंगे पॉइंट ए पर आकर SHEAR FORCE की वैल्यू। SHEAR FORCE की वैल्यू जब पॉइंट ए पर फाइंड करेंगे तो फिर वही आपको दो टाइप से करनी है कि एक बार आपको क्या करना है, इसे इस साइड देखना है, ठीक है, और फिर दूसरी साइड आपको दूसरा दोबारा में इधर देखना है। तो जब आप देखेंगे राइट साइड में, तो राइट साइड में आपका कोई चेंज नहीं हुआ, वही आपका 26, 30 और 20 था, तो इसका जो निकल के आया था अभी तक पॉइंट सी पर, वो निकल के आया था minus twenty three point seven five. जब आप इधर देखेंगे लेफ्ट साइड में तो क्या होगा, नीचे वाला जो फोर्स आ रही है वो भी आपका ऐड हो जाएगा। तो ये क्या होगा, plus twenty three point seven five इसमें माइनस के साथ ऐड करेंगे तो minus twenty three point seven five plus twenty three seven point seven five क्या होगा आपका, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखना कि SHEAR FORCE DIAGRAM जब बना रहे हो आप, आ, किसका, जो आप बीम यूज कर रहे हैं SIMPLE SUPPORTED BEAM का, तो उस केस में हमेशा मैक्सिमम क्या, हमेशा SIMPLE SUPPORTED BEAM में SHEAR FORCE की वैल्यू स्टार्टिंग और लास्ट में जीरो आती है। ठीक है, अब आते हैं अपना BENDING MOMENT DIAGRAM पर। BENDING MOMENT DIAGRAM सबसे पहले आप जो वैल्यू निकाले हुए है वो SHEAR FORCE DIAGRAM की, इसके अकॉर्डिंग आप क्या करोगे, एक स्केल कंसीडर कर लोगे। तो पॉइंट बी पर दो वैल्यू मिली आपको, जीरो, फिर twenty six point two five, फिर पॉइंट डी पर twenty six point two five और उसके बाद three point seven five minus का, तो जीरो का जब माइनस है तो क्या होगा, नीचे आ जाएगा। उसके बाद फिर आपको three point seven five C पर, उसके बाद आपका twenty three point seven five minus का सी पर अगेन, वैसे ही ए पर और उसके बाद ए पर जीरो। तो ये जो आप डायग्राम देख रहे हो यहाँ पर क्या किया मैंने, इसका SHEAR FORCE DIAGRAM draw कर दिया है वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग। ठीक है, ये आप स्केल मान लोगे अपने हिसाब से और स्केल के अकॉर्डिंग इसे आप ड्रॉ कर लोगे। और ड्रॉ करने के बाद इसमें हैचिंग्स करना ना भूलें, ये हैचिंग्स आपका इंक्लाइंड ही होती है हमेशा एक्स वाई लाइन के। ओके, अब आपका आता है BENDING MOMENT DIAGRAM। BENDING MOMENT DIAGRAM क्या होता है? BENDING MOMENT DIAGRAM आपका यूज किया जाता है कि हमारे हर एक पॉइंट पर कहाँ कहाँ कितना कितना BENDING MOMENT काम कर रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, जैसे SHEAR FORCE स्टार्ट किया वैसे ही BENDING MOMENT, MOMENT DIAGRAM start करेंगे। इसमें वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करना होता है, सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, इसमें स्टार्टिंग करेंगे पॉइंट बी से। पॉइंट बी पे खड़ा हुआ है, पॉइंट बी पे देखा आपने इधर की तरफ कोई फोर्स है नहीं है जी, जब नहीं है तो क्या होगा, पॉइंट बी पर आपका BENDING MOMENT की वैल्यू जीरो हो गई। इसमें हम एक साइड ही लेते हैं सिर्फ। फिर आपको आते हैं डायरेक्टली पॉइंट डी पर। पॉइंट डी पे आया, फिर मैंने इधर देखा कितने फोर्स हैं, पॉइंट डी पर खड़ा हुआ हूँ, देख कौन सा रहा हूँ, twenty six point two five दिखाई दे रहा है सिर्फ, और कोई फोर्स बीच में आया, कोई यूडीएल बीच में आया नहीं आया, तो इसका मतलब क्या हुआ twenty six point two five, तो फोर्स हो गया, उसका डिस्टेंस कितना है पॉइंट डी से, थ्री मीटर, तो क्या हो जाएगा twenty six point two five into three करके seventy eight point seven five kilometre metre क्या आ गया आपका BENDING MOMENT की वैल्यू आ गई। उसके बाद आपका आता है पॉइंट सी पर। पॉइंट सी पर खड़े हुए आप, पॉइंट सी पर आप गए, पॉइंट सी पर आपने क्या दिखाई दिया, पॉइंट सी पर आपको दिखाई दिया यहाँ पर दो फोर्स, एक आपका है twenty six point two five, दूसरा आपका है थर्टी किलोन्यूटन। तो इन दोनों का वैल्यू फोर्स का पता है, डिस्टेंस का भी आपको मालूम है। एक का डिस्टेंस है आपका फाइव मीटर पॉइंट सी से, और दूसरे का आपका, इसका डिस्टेंस कितना है फाइव मीटर है, और इसका कितना है, इसका कितना है, इसका आपका है टू मीटर। तो twenty six point two five क्या करोगे आप, मल्टीप्लाई करोगे फाइव के साथ, यहाँ क्या हुआ है बीएमसी में, और माइनस करोगे थर्टी इंटू टू के साथ, तो आपका वैल्यू कितने आया seventy one point two five आया। ठीक है, तो ये आपका वैल्यू आ गया। उसके बाद आप निकालेंगे पॉइंट ए के लिए। पॉइंट ए पे गई, पॉइंट ए पे जाने के बाद आपको फोर्स कितना दिखाई दिया, यहाँ से देखिए ये दिखाई दिया आपको, ये दिखाई दिया आपको, ये दिखाई दिया आपको। तो इन सारे फोर्स का आपको डिस्टेंस भी पता है ए पॉइंट से कितना होगा। तो नीचे वाला फोर्स तो पॉजिटिव लेंगे, ऊपर वाले फोर्स क्या लेंगे आप, नेगेटिव, ये वाले, ये वाला पॉजिटिव लेंगे आप। तो क्या किया आपने, वही किया twenty six point two five into eight, क्यों डिस्टेंस उसका एट बन रहा है ए से, minus thirty into five minus twenty into three, निकल के आया वैल्यू कितना, जीरो। तो यहाँ कौन सा वैल्यू सबसे मैक्सिमम है, seventy eight point seven five, that will be the maximum value of bending moment diagram. ठीक है, अब चलते हैं हम आगे क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। Question number second is that a cantilever beam is subjected to point load. तो ऐसा ही सिंपल क्वेश्चन है, इसमें हम लोग क्या है, इसमें CENTILEVER BEAM है तो इसमें सिर्फ रिएक्शन जो होती है आपकी एक ही होती है, दो रिएक्शन नहीं होती हैं, क्योंकि आपका जो एंड है वो एक फिक्स एंड होता है, दूसरा आपका फ्री एंड होता है। ठीक है, जैसे आप डायग्राम में देख रहे हो, तो डायग्राम आप लोग देख रहे होंगे शायद, तो डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा होगा एक चीज़ कि आपका जो CENTILEVER BEAM है, आ, यहाँ आपका ये फिक्स एंड है, ये है आपका अभी आपका फ्री एंड है। ठीक है, तो यहाँ पर फोर्स लगे हुए हैं आपके, डिस्टेंस आपको दिया हुआ है, सब आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद हम बात करते हैं इसके एनालिसिस की। तो एनालिसिस में क्या करते हैं हम, एनालिसिस में हम लोग क्या करते हैं, सबका सबसे पहले क्या बात करते हैं, सबसे पहले देखते हैं इसका रिएक्शन का वैल्यू कितना है। तो रिएक्शन का वैल्यू आर ए का वैल्यू कितना आएगा, आर ए का वैल्यू आपका आएगा ten plus twenty plus thirty, क्योंकि आर ए जो नीचे फोर्स लगा हुआ है रिएक्शन वाला ये, वो सिर्फ और सिर्फ इनको फोर्स को सहन कर रहा है। तो टेन, ट्वेंटी और थर्टी ये तीनों फोर्स या और भी फोर्स लगे होते हैं, उन सारे फोर्स को सहन कौन करेगा, सिर्फ आर ए, और कोई यहाँ पर दूसरा, अ, रिएक्शन काम नहीं कर रहा। तो इसलिए क्या होगा, आर ए इक्वल टू आपका होगा ten plus twenty plus thirty. ठीक है, गॉट इट। नाउ अब हमें रिएक्शन के बाद हमें इसमें कोई ब-, आपका जो मोमेंट ले रहे थे हम, moment about A, moment about B to find out the R V, so यहाँ वो चीज़ हमें फॉलो नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पर आपका रिएक्शन ही एक है, तो हमें वो फॉलो नहीं करना है। हम डायरेक्ट आएंगे किस पर, SHEAR FORCE DIAGRAM की वैल्यू फाइंड करने पर। तो SHEAR FORCE DIAGRAM की वैल्यू फाइंड करने के लिए आपको मेथड वही यूज़ करना है जो अभी हम लोग किए थे। उसमें क्या होता है कि हम स्टार्ट करते हैं पॉइंट बी से। तो पॉइंट बी से स्टार्ट किया मैंने, इधर देखा, पॉइंट बी से आपका देखा मैंने इधर की तरफ, तो क्या हुआ, कोई फोर्स है नहीं है, नहीं है तो जीरो हो गया। अब ऐसा वी में आया इधर की साइड, तो क्या हुआ, देखा मैंने फोर्स है कौन सा वाला, बी पर जो काम कर रहा है पॉइंट लोड, कितने का है, थर्टी किलो न्यूटन का है, मगर इसका डायरेक्शन क्या है, ऊपर से काम कर रहा है, तो इसलिए क्या करेंगे, इसे नेगेटिव मान लेंगे, माइनस थर्टी हो गया। अब पॉइंट डी पर जाएंगे, पॉइंट डी पर गए, पॉइंट डी पर जाने के बाद फिर आपने देखा ऐसे, पॉइंट डी पर गए आप, पॉइंट डी पर जाने के बाद आपने फिर देखा ऐसे कि मैं इधर देखूंगा तो क्या हुआ, सिर्फ थर्टी का ही फोर्स काम कर रहा है, फोर्स थर्टी वाला फोर्स दिखाई दे रहा है, तो इसलिए क्या होगा, माइनस थर्टी रहेगा। अब फिर दोबारा से डी पे जब आऊँगा तो डी पे आने के बाद मैं ऐसे देखूंगा किधर, लेफ्ट साइड में। तो क्या होगा, जो डी पर फोर्स काम कर रहा है ट्वेंटी किलोन्यूटन का, वो भी मुझे कंसिडर करना पड़ेगा। तो it will be minus thirty minus twenty, it will be fifty kilo newton. Again I am going for option number C. तो सी पर जब मैं गया तो सी पे क्या होगा, सी पर वही बात करूँगा मैं, इधर की साइड काम करूँगा। तो इधर क्या होगा आपका, ये ट्वेंटी का है, थर्टी का है और कोई फोर्सेस में बीच में नहीं है, तो क्या हो गया आपका, आ, वही सेम रहेगा, माइनस फिफ्टी रहेगा। मगर सी पे जैसे ही मैं चेंज करूँगा डायरेक्शन अपनी, मैं इधर डायरेक्शन में आऊँगा, क्या होगा आपका टेन किलोमीटर आपको और लेना पड़ेगा, तो it will be minus sixty kilonewton. Okay, अब फिर आप आ गए पॉइंट ए पर, तो पॉइंट ए पर भी कंडीशन आपको वही अप्लाई करनी है कि मैं एक बार देखूँगा इधर, जब मैं इधर देखा तो तीनों फोर्स काम कर रहे थे, माइनस सिक्सटी हो गया। मगर जैसे ही मैं इधर देखूँगा तो क्या होगा, नीचे वाला आर ए का वैल्यू भी काम कर रहा है, minus sixty plus sixty, it will be zero kilonewton. ठीक है, तो SHEAR FORCE का वैल्यू आपका आ गया और इसका आप वैल्यू के अकॉर्डिंग डायग्राम ड्रॉ कर देंगे। ठीक है, सबसे पहले आपको जीरो था, फिर थर्टी हुआ, फिर आपका डी पॉइंट पर थर्टी रहा, फिर डी पॉइंट पर फिफ्टी हुआ, फिर आपका ई सी पॉइंट पर फिफ्टी रहा, उसके बाद फिर सी पर सिक्सटी हुआ और फिर आपका ए पर सिक्सटी रहा, उसके बाद ए पर जीरो हो गया। तो आपने डायग्राम के अकॉर्डिंग जो आपकी वैल्यू थी वो आपने इंडिकेट कर दी, ये आपका हो गया SHEAR FORCE diagram. अब बात करेंगे आप BENDING MOMENT DIAGRAM की। और BENDING MOMENT DIAGRAM को ड्रॉ करने के लिए क्या करना होता है, आपको पहले BENDING MOMENT की वैल्यू फाइंड करनी होती है। सबसे पहले आप जाएंगे BENDING MOMENT on B, तो बी पॉइंट पर आप गए, देखा आपने कोई फोर्स है इधर नहीं है, तो BENDING MOMENT की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। अब आप आते हैं BENDING MOMENT on D, D point पर, यहाँ आए आपने देखा कि इधर कौन से फोर्स कौन सा है, थर्टी है सिर्फ, तो थर्टी इंटू थ्री किया आपने, क्योंकि डिस्टेंस इसका कितना है, थ्री मीटर है, तो थ्री इंटू थर्टी कितना हो गया, माइनस नाइन्टी किलोन्यूटन मीटर। अब आते हैं पॉइंट सी पर। पॉइंट सी पे क्या होगा, पॉइंट सी पर आप खड़े हो गए, यहाँ पर पॉइंट सी पर आप खड़े होकर देख रहे हो कि आपको दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे फोर्सेज हैं, सिर्फ दो ही फोर्स दिखाई दे रहे हैं आपको पॉइंट सी से इधर से, एक तो आपको दिखाई देगा ट्वेंटी और दूसरा दिखाई देगा आपको थर्टी। तो थर्टी का डिस्टेंस कितना है, फाइव मीटर, और ट्वेंटी कितना डिस्टेंस है, टू मीटर, कहाँ से, सी पॉइंट से। तो क्या हुआ, वही आपने किया, thirty into five minus twenty into two, it will be one ninety kilonewton metre. और last one is that B M A. तो बी एम ए पे आप जाओगे तो बी एम ए पर आपको सारे फोर्स दिखाई देंगे, चाहे आपका टेन वाला हो, चाहे आपका ट्वेंटी वाला हो, चाहे आपका थर्टी वाला हो। तो इनका आपको पॉइंट ए से डिस्टेंस भी मालूम है। ठीक है, टेन वाले का टू मीटर है, ट्वेंटी वाले का फोर मीटर हो गया और थर्टी वाले का सेवन मीटर हो गया। तो आपने वही यूज किया, thirty into seven, twenty into four, ten into two, तो it will be minus three one zero kilometre metre. तो ये आपने वैल्यू फाइंड कर ली सारी। अब वैल्यू फाइंड करने के बाद आप क्या करोगे, स्केल मान लोगे और स्केल के अकॉर्डिंग आप ये एक वैल्यू जो है डायग्राम पर इंडिकेट कर दोगे, तो ये आपके बन जाएगा B M D, BENDING MOMENT DIAGRAM. Okay, clearly समझिएगा, वीडियो को दो बार देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको उसमें।
अगला आपका आता है bending moment, simple supported beam is subjected to UDL. तो यूडीएल से जब आपका कोई SIMPLE SUPPORTED BEAM subjected है, उस पर कोई यूडीएल काम कर रहा है, तो उस पर हम कैसे फाइंड करेंगे। तो यहाँ सिर्फ मैंने आपको एक मेथड समझाया हुआ है, मेथड समझ लीजिए यार, बहुत सिंपल मेथड है वैसे, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए क्या होता है कि मान लीजिए कि आपका एक बीम है, SIMPLE SUPPORTED BEAM, और इसकी लेंथ मान लीजिए आपने एल माना कि एल लेंथ की एक बीम है, तो इस एल लेंथ की बीम पर आपका एक फोर्स काम कर रहा है यूडीएल, ठीक है, उसका वैल्यू आपका है डब्ल्यू किलोन्यूटन पर मीटर, मतलब हर एक मीटर पर डब्ल्यू किलोन्यूटन फोर्स काम कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ। तो इसकी लेंथ जितनी भी होगी उससे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें इसका टोटल फोर्स मालूम हो जाएगा। टोटल फोर्स कितना काम कर रहा है इस पर वो मालूम हो जाएगा। जब टोटल फोर्स मालूम हो जाएगा तो क्या करूँगा मैं, रिएक्शन फाइंड करूँगा इसके। रिएक्शन फाइंड करने का मतलब क्या होगा, मुझे आर ए आर वी की वैल्यू फाइंड करनी है। आर ए आर वी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे हम। जब आर ए आर वी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे उसके बाद हमें करना होता है SHEAR FORCE DIAGRAM की वैल्यू निकालनी होती है। SHEAR FORCE DIAGRAM में वही रूल अप्लाई करेंगे, हम पॉइंट बी पर जाएँगे, पॉइंट बी पर जाने के बाद लेफ्ट साइड देखेंगे, फिर राइट साइड देखेंगे, तो मैं, मैं सारी चीज़ें देख लूँगा तो मुझे आपको ये वैल्यू मिलना शुरू हो जाएँगी, ठीक है। तो हम ऐसे ही फिर पॉइंट ए और पॉइंट ए पे दोनों तरफ देख लेंगे। बीच में कोई इसमें फोर्स अलग से दिया हुआ नहीं है, बीच में सिर्फ एक यूडीएल ही है आपका, तो इसका उस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं। हम यूडीएल को कंसीडर कर लेंगे एज अ लोड, ठीक है, एज अ लोड कंसीडर करेंगे हम यूडीएल को, ठीक है। तो ये आप निकाल लोगे। इसके बाद आपका आता है कि यहाँ जब जैसे भी आप निकालोगे पॉइंट ए और पॉइंट बी पर SHEAR FORCE की वैल्यू, तो डायग्राम बनाते टाइम क्या होगा, दोनों को डायग्राम को बनाने के टाइम ये बीच में आपका सी पॉइंट पर कट करेगा। जब सी पॉइंट पर कट करेगा तो इसका मतलब क्या है, यहाँ SHEAR FORCE की वैल्यू जीरो है, हमने निकाली नहीं है मगर यहाँ ऑलरेडी जीरो निकल के आई है डायग्राम के अकॉर्डिंग। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ जहाँ SHEAR FORCE की वैल्यू मिनिमम होती है वहाँ BENDING MOMENT की वैल्यू मैक्सिमम होती है, ठीक है। तो ऐसे केस में हमें क्या होता है, ऐसे केस में जब यूडीएल लगा हुआ होता है किसी आपका आ, जो आपकी बीम है, तो उस पर हमें BENDING MOMENT DIAGRAM में एक सेक्शन क्रिएट करना होता है, that is called X X section. मैं क्या किया हुआ यहाँ पर, एक एक्स एक्स सेक्शन क्रिएट किया होता है जो आपको दिखाई दे रहा होगा इसमें ये वाला, ठीक है। इस एक्स एक्स सेक्शन का डिस्टेंस हम चाहें तो ए पॉइंट से माने या फिर चाहें तो बी पॉइंट से माने, वो आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने मान लीजिए कि ए पॉइंट से इसका डिस्टेंस मान लिया, तो हम इस ए पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पर एक एक्स एक्स सेक्शन माने हुए हैं और इस सेक्शन के अबाउट हम लेंगे मूवमेंट। क्या लेंगे, मूवमेंट लेंगे। मूवमेंट जब लेंगे तो क्या होगा, बी एम एक्स इसका नाम बोल देंगे, तो it will be W L by two into X. कैसे हुआ, डब्ल्यू एल बाई टू इसका रिएक्शन फोर्स है, और तो यहाँ से दूरी कितना, डिस्टेंस कितना हुआ इसका, ये डिस्टेंस हुआ इसका एक्स, तो W L by two into X, तो ये आपका फोर्स का मोमेंट हो गया। दूसरा आपका लगा हुआ है इस पर U D L. U D L हमेशा काम करता है अपने मिडल में, अपने मिडल में। तो ये यू डी एल लगा हुआ है आपका डब्लू किलो न्यूटन पर मीटर का एक्स डिस्टेंस पर, तो डब्लू इंटू एक्स तो आपका हो गया फोर्स। काम क्या करेगा अपने मिडल में, तो यहाँ से इसका मोमेंट लेंगे मिडल से, तो एक्स वाई टू इसका मल्टीप्लाई और करेंगे इसमें, एक्स वाई टू का मल्टीप्लाई इसमें और करेंगे। जब करने के बाद निकल के आया तो हमारा ये इक्वेशन निकल के आएगी, और इक्वेशन हमारी क्या है इसमें, इक्वेशन हमारी ये वाली ही निकल के आई। अब इस इक्वेशन से हम बी एम एक्स के इक्वेशन निकाला है, तो अब इस इक्वेशन में एक्स का वैल्यू रखते हैं और कोई भी हमें जो वैल्यू जहाँ पर हमें BENDING MOMENT का वैल्यू चाहिए वहाँ पर बेंडिंग हमें वैल्यू हमें उसका मिल, मिल जाएगा। तो हम इसमें पर मीटर भी निकाल सकते हैं कि हर एक मीटर पे एक्स बराबर वन मीटर रखा, एक्स बराबर टू मीटर रखा, तो आपको एक्स की वैल्यू के अकॉर्डिंग उसका BENDING MOMENT का वैल्यू फाइंड हो जाएगा। ये इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। मगर यदि आपसे पूछ लिया जाए कि मैक्सिमम BENDING MOMENT कहाँ होगा, तो उसे फाइंड करने के लिए क्या करना होता है, आपने जो वी एम एक्स की वैल्यू निकाली है इसको डिफरेंस के करना होता है एक्स के टाइम, एक्स के सापेक्ष, एक्स के रिस्पेक्ट में, और उससे रखना होता है इक्वल टू जीरो के। तो ठीक है, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसे इक्वेशन को एक्स के सापेक्ष आपका डिफ्रेंशिएट किया तो it will be W L by two minus W X equal to zero. तो एक्स की वैल्यू निकल के आई आपकी क्या, X equal to L by two, X equal to L by two. तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर X equal to L by two पर आपका मैक्सिमम शियर आपका BENDING MOMENT की वैल्यू होगी। ठीक है, तो ये हम निकाल देंगे। तो यहाँ पर निकालने के बाद मैं एक्स बराबर एल बाई टू रखूँगा, जो आपकी एक्स इक्वेशन है, ये वाली इक्वेशन जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ये वाली इक्वेशन जो है इसमें रखोगे तो इसमें रखने के बाद क्या होगा, आपका एम एक्स की वैल्यू निकल के आई है आपकी W L square by eight, जो कि आपको येलो कलर में दिखाई दे रही है। ठीक है, सिमिलरली एक और इसी के जैसा क्वेश्चन देख लेते हैं हम, ये वाला। इस क्वेश्चन में आपको सारी डाउट्स क्लियर हो जाएँगे। ठीक है, सबसे पहले आप क्वेश्चन समझ लीजिए, क्वेश्चन आपका देख लीजिए। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में आप देखिए, क्वेश्चन में आपको एक लेंथ का बीम दिया हुआ है जिसका लेंथ सिक्स मीटर है, और इस बीम पर पूरे स्पैन पर चार किलोमीटर पर मीटर का एक यूडीएल लगा हुआ है, चार किलोमीटर पर मीटर का एक यूडीएल लगा हुआ है ये वाला, और इस पर एक पॉइंट लोड लगा हुआ है टेन किलोमीटर का, जो कि आपका पॉइंट बी से टू मीटर और ए से चार मीटर की डिस्टेंस पर है। ये एक सिंपल डायग्राम है। ठीक है, इसमें एक्स वगैरह मैंने बाद में लिया हुआ है, वो हम बाद में बताएँगे, अभी हम इससे बता रहे हैं, क्लियर कर रहे हैं। तो अब आप क्या करोगे, अब आप सबसे पहले मान लोगे कि इसके पॉइंट ए और पॉइंट बी पर रिएक्शंस हैं इसके आर ए और आर बी। आर ए और आर बी क्या है, इसके रिएक्शंस है, आपने रिएक्शंस मान लिए। तो अब रिएक्शंस मान लिए तो अब इन रिएक्शंस की वैल्यू को फाइंड करनी है। तो क्या किया आपने, वही रूल अप्लाई, अप्लाई किया आपने। ठीक है, तो आपने क्या किया, आपने सबसे पहले आर ए और आर बी का रूल अप्लाई किया और R A R B value find करने के लिए किया आपने R A plus R B equal to जितने फोर्सेस में काम कर रहे हैं वो सब। तो क्या हुआ, एक तो टेन फोर्स काम कर रहा है, टेन प्लस डब्लू कितना है आपका? चार किलोमीटर पर मीटर का। कितने डिस्टेंस पे काम कर रहा है? छः मीटर पे, पूरे स्पेन पे। तो फोर इंटू सिक्स तो कितना आया आपका? थर्टी फोर किलोमीटर ये आपका R A plus R B का वैल्यू आया। तो अब मुझे यहाँ आर ए और आर बी का वैल्यू सेपरेट फाइंड करना है तो उसके लिए क्या होगा? मुझे पॉइंट ए के टाइम सापेक्ष या फिर पॉइंट बी के सापेक्ष रिस्पेक्ट में मूवमेंट लेना होगा। तो take moment about point A moment about point A यदि मैं करूँगा तो क्या होगा आपका? R A into zero plus R B into six क्योंकि हमारा जो बी पॉइंट है वो आपका ए से सिक्स मीटर दूरी पर है equal to ten into four ten वाला ये वाला फोर्स कितना डिस्टेंस पर है? ए से फोर मीटर डिस्टेंस पर है plus four into six four into six मतलब ये पूरा यूडीएल चार किलोमीटर पर मीटर का यूडीएल पूरे डिस्टेंस पे लगा हुआ है छः मीटर पे तो फोर इंटू सिक्स तो आपका फोर्स हो गया। कहाँ काम करेगा? अपने मिडल में तो इसका मतलब six by two six by two पे। फोर्स आपका हुआ फोर इंटू सिक्स और डिस्टेंस क्या हुई मेरी? सिक्स बाई टू। सॉल्यूशन किया मैंने तो आपका आया six R V equal to one one two, it will be R V equal to eighteen point six seven और यदि मैं एटीन पॉइंट सिक्स सेवन की वैल्यू रख दूँ इसमें क्वेश्चन नंबर वन में तो मुझे मिल जाएगा ये आर ए बराबर फिफ्टीन पॉइंट थ्री थ्री। तो ये आपने निकाला अभी तक यहाँ पर आर ए आर बी का वैल्यू। जब आर ए आर बी का वैल्यू आप निकाल दोगे तो आर ए आर बी का वैल्यू निकालने के बाद आपको निकालना है SHEAR FORCE का वैल्यू। तो SHEAR FORCE का वैल्यू निकालने की SHEAR FORCE DIAGRAM का वैल्यू, तो इसे निकालने के लिए क्या करोगे, फिर वहीं आप स्टार्ट करोगे कि पॉइंट बी से मैं स्टार्ट करूँगा। पॉइंट बी से स्टार्ट करने के लिए आप जाओगे, आप देखोगे पॉइंट बी पर इधर साइड, ठीक है, कि पॉइंट बी पर हमारा इधर साइड कोई फोर्स है कि नहीं है, नहीं है जी, नहीं है तो क्या होगा, जीरो हो गया। उसके बाद हम पॉइंट बी पर जाएंगे, आपका इस साइड जाएंगे तो कौन सा फोर्स दिखाई देगा आपको, आर बी दिखाई देगा। आर बी का वैल्यू कितना है, एटीन पॉइंट सिक्स सेवन। अब आप आएंगे पॉइंट सी पर, जब आप पॉइंट सी पर आएंगे तो पॉइंट सी पर आप देखेंगे सबसे पहले इस साइड में तो आपको दिखाई देगा एक तो ये आर बी, दूसरा आपका बी से सी के बीच में जो लगा हुआ यू डी एल है, ये, ये यू डी एल, तो यू डी एल का वैल्यू कितना होगा भाई, फोर किलोमीटर पर मीटर का यू डी एल है, दो मीटर डिस्टेंस होगी आपकी सी से बी तक, तो कितना हो गया ये चार दूनी आठ, तो यहाँ लगा दिया मैं, देखिए इसमें अट्ठारह point six seven minus four into two, value निकल गई आपकी टेन पॉइंट सिक्स सेवन। अब आप आएंगे पॉइंट सी पर इधर साइड, तो आपको पॉइंट सी पर इधर साइड आने के लिए आपने यहाँ तक कि यूडीएल को ले लिया, पॉइंट को ले लिया, मगर अब सी पॉइंट पर जो आपका पॉइंट लोड लगा हुआ है, ठीक है, वो भी आपको लेना है, तो वो कितना है आपका टेन किलोमीटर का है। तो आपने यहाँ पर क्या किया, ten minus ten point six seven minus ten कर दिया, तो वैल्यू आपकी निकल के आई पॉइंट सिक्स सेवन किलोन्यूटन। ये आपकी सी पर दूसरी वैल्यू निकल के आई SHEAR FORCE की।
अब आपका आता है पॉइंट ए। पॉइंट ए पर आप जब आए तो पॉइंट ए पर आने के लिए आप देखिए आपको पहले देखना पड़ेगा पॉइंट ए से इधर की तरफ, आपका राइट की तरफ। तो राइट में देखो क्या होगा आपका, आपका राइट में आपने यहाँ तक पॉइंट सी तक तो क्लियर कर ही दिया है, राइट में आपका ये यूडीएल रह गया सिर्फ, और कोई बीच में फोर्स नहीं पड़ा, सिर्फ यूडीएल है। तो यूडीएल कितना है आपका, यूडीएल आपका है फोर इंटू फोर का। तो फोर इंटू फोर किया आपने, क्या आ गया आपका, यहाँ पर रख दिया फोर इंटू फोर क्या आ गया आपका fifteen point three three. Four into four minus का होगा तो फिफ्टीन पॉइंट थ्री थ्री आपका आ गया। देन आफ्टर उसके बाद क्या हुआ, आप पॉइंट ए पर आ गए, आप आपने पॉइंट ए पर दिखाया इधर की तरफ, तो आपका minus point fifteen point three three आपका वैल्यू आ ही चुका था, plus fifteen point three three आपका आ रहेगा वैल्यू और आपका आ जाएगा नीचे से, वो प्लस का होगा तो क्या होगा, प्लस माइनस करके दोनों जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये SHEAR FORCE DIAGRAM की वैल्यू आपको मिल गई। इन सारी वैल्यू के अकॉर्डिंग आप क्या करोगे, डायग्राम ड्रॉ कर लोगे, और डायग्राम ड्रॉ करने पर आपको दिखाई देगा कि एक पॉइंट आपका बन रहा है ए और सी के बीच में, जहाँ पर आपका SHEAR FORCE का वैल्यू जीरो निकलेगा, क्योंकि वो कट कर रहा है आपका इस लाइन को। इसका मतलब यहाँ क्या होगा, SHEAR FORCE का वैल्यू मिनिमम होगा। तो जहाँ SHEAR FORCE का वैल्यू मिनिमम होता है वहाँ वहाँ क्या होता है, BENDING MOMENT का वैल्यू मैक्सिमम होता है, याद रखिएगा। तो जब BENDING MOMENT का वैल्यू मैक्सिमम है तो BENDING MOMENT का वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा यहाँ से, ठीक है। तो क्या करेंगे आप, BENDING MOMENT DIAGRAM पे जाएंगे और BENDING MOMENT DIAGRAM पे जाने के बाद अब यहाँ पर हम BENDING MOMENT DIAGRAM की बात करेंगे। तो BENDING MOMENT DIAGRAM आप देखिए, सबसे पहले हमने मान लिया कि एक सेक्शन क्रिएट कर लिया और वो सेक्शन आपका पॉइंट बी से एक्स डिस्टेंस पर है, पॉइंट बी से, पॉइंट बी से एक्स डिस्टेंस पर है ये वाला एक्स एक्स, ठीक है। तो ये कवर कर रहा है आपका दो लोड को, एक तो आपका पॉइंट लोड आपका लगा हुआ है टेन किलोमीटर का उसको, दूसरा आपका ये बी से सी तक का जो लगा हुआ, अ, यूडीएल है, यूडीएल तो है पूरे पे है उस वहाँ तक को, तो बी से लेके एक्स डिस्टेंस तक आपको पूरे पे यूडीएल लगा हुआ है, आपको दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, let a section X X between the, uh, point A and C where SHEAR FORCE is minimum, जहाँ SHEAR FORCE मिनिमम है वहाँ तक आपको एक्स सेक्शन मानना है, ठीक है। एज्यूम कर लेंगे यहाँ तक होगा लगभग, पता नहीं कहाँ तक होगा वैसे तो, एज्यूम कर लेंगे कि हमारा पॉइंट टेन जो टेन किलोन्यूटन का फोर्स है उससे थोड़ा सा आगे तक मानेंगे बस। अब distance of X X section from point B is X, तो यहाँ से मैंने बता दिया आपको कि इसका डिस्टेंस कितना है, एक्स है। तो अब हमें मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है आपका किसका, BENDING MOMENT का। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हमेशा हम लोग एक्स पॉइंट पर मोमेंट लेंगे। तो एक्स पॉइंट पर जब मोमेंट लेंगे तो क्या आएगा आपका, भाई एक्स के पॉइंट पर खड़े हो गए और इस पॉइंट से इधर के फोर्स देखेंगे तो आपको दिखाई दिया एक आरबी फोर्स है, पॉजिटिव वाला, ऊपर से दो नेगेटिव वाला, एक टेन वाला फोर्स नेगेटिव है और एक आपका यूडीएल नेगेटिव है। तो इनके मूवमेंट लेंगे किसके सापेक्ष? एच एक्स के सापेक्ष। वही मैंने किया, B M x equal to अट्ठारह पॉइंट सिक्स सेवन, ये फोर्स हो गया, डिस्टेंस कितना है एक्स माइनस फोर, कौन माइनस फोर, फोर कौन सा वाला? यूडीएल वाला, ये वाला फोर यूडीएल वाला। डिस्टेंस कितना है एक्स, कहाँ काम करेगा? अपने आधे पर, तो एक्स वाई टू पर काम करेगा, into x by two minus ten, तो टेन से और एक्स के बीच का डिस्टेंस कितना होगा? आप ये दो मीटर का डिस्टेंस उसमें माइनस कर दीजिए एक्स में से, एक्स माइनस टू कर दीजिए, निकल के आ गया। ठीक है, ये भी निकल के आ गया। अब इस वैल्यू को हम सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के बाद क्या होगा, एस बी एम एक्स का हम करेंगे डिफ्रेंसिएशन एक्स के सापेक्ष। जब करोगे तो एक्स का वैल्यू यहाँ से निकल के आएगा आपका, इसको रखोगे जीरो के इक्वल, तो एक्स का वैल्यू निकल के आएगा आपका x equal to two point one six seven five. Two point one six seven five को रखेंगे हम बी एम एक्स की वैल्यू में, रखेंगे तो आपको निकल के आएगा बी एम एक्स का वैल्यू कितना, twenty nine point three nine. ये निकालने के बाद अब बाकी का जो प्रोसीजर है, हम पॉइंट बी पर जाएंगे, पॉइंट सी पर जाएंगे, पॉइंट ए पर जाएंगे, वो सेम एज फॉलो यूज करेंगे। तो बी पॉइंट पर तो हमारा जीरो हो गया, बी पॉइंट के बाद हम आएंगे सी पॉइंट पर। तो सी पॉइंट पर देखिए, सी पॉइंट पे आपको दिखाई दे रहा है एक सबसे पहले फोर्स अट्ठारह पॉइंट सिक्स सेवन जो कि आर बी वाला है, डिस्टेंस कितना है सी से इसका, टू मीटर, तो अठारह point six seven into two minus four, कौन सा वाला, यू डी एल वाला, जो सी और बी के बीच में यू डी एल है, कितना है, फोर का यू डी एल है, डिस्टेंस कितना है, दो मीटर का है, कहाँ काम करेगा, इस दो मीटर के आधे पर, तो four into two into two by two minus ten, minus ten into two, कहाँ तक ले रहे हैं हमसे, सी पॉइंट तक ले रहे हैं। ठीक है, इसमें टेन पॉइंट टू ये गलत ले लिया है, ये हमारा नहीं होगा, इसमें टेन इंटू टू ये गलत हो गया, इसे थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिएगा, यहाँ से ये वाला ये पोर्शन गलत है, इसे सॉल्व करने के बाद हमारा जो भी वैल्यू आएगी अब यहाँ पर पॉइंट सी की आपकी वैल्यू हो जाएगी। उसके बाद हम जाएंगे पॉइंट ए पर, पॉइंट ए पर जाने के बाद हम क्या करेंगे, पॉइंट ए पर आपका हो जाएगा eighteen point six seven into six, अट्ठारह का फोर्स आपका यह है एटीन पॉइंट सिक्स सेवन वाला। ठीक है, डिस्टेंस कितना है इसका ए से, सिक्स मीटर का है, माइनस टेन का फोर्स कौन सा हो गया, ये आपका पॉइंट लोड वाला टेन इंटू फोर आपका ए से फोर मीटर दूरी पर, और दूसरा आपका U D L minus four into six का U D L six by two पे काम करेगा, तो हमारा ए का वैल्यू क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें वैल्यू फाइंड करनी है, और ये वैल्यू फाइंड करने के बाद इसका हम ये जो आपका एस एफ डी है और बी एम डी है दोनों बना लेंगे। याद रहे एस एफ डी और बी एम डी आपको बनाने हैं बिल्कुल पैरेलल में एक दूसरे के ऊपर नीचे। ठीक है, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम लोग आगे इनके न्यूमेरिकल्स की और बात करेंगे, और जहाँ जो करेक्शन था थोड़ा सा उसे आप देख लीजिएगा। टेन पॉइंट टू वाला जो बी एम सी में लिया हुआ था ये थोड़ा सा गलत हो गया, इसको आप यहाँ से मिटा दीजिएगा, यहाँ तक नहीं, हमें सिर्फ यहाँ तक कैलकुलेट करना है, यहाँ तक कैलकुलेट करना है। ठीक है, निकाल लीजिएगा इसको। So thank you for watching this video and please subscribe and share my channel. Thank you, thank you everyone.